अच्यों आज जैसी करांगे Classics दी English दा Lesson No.7 प्लेइंग कबड़ी इस वीडियो भी जैसी करांगे Activities से Question-Answer सब्सक्राइब कर देया Activity No.2 Read the meaning and sentence of the following words थल्ले दित्ते ओई शब्दान दे अर्था नू देखो Make one sentence of your own and write in given space अते एक वाक बनाओ अते दित्ती होई जगाते लिखो सब्सक्राइब पहले वर्ड ओना ने दित्ता ओया है Breath Breath दा मतलब उन्दा सा एदा meaning देखते हैं The air that goes in or out of mouth nose ठीक है? ओ हवा जड़ी साथे नाक दा मून द्वारा अंदर जान दिया ते बहर आन दिया है मतलब सहा एदा वाक कोना ने बनाया है He took a deep breath कि उसने डूंगा सा लेया and jumped into the water अते पानी विच कुद गया असी एदा वाक बनावांगे I want to breath in fresh air कि मैं ताजी हवा विच साल है ना चोंदी हा Next is member Member दा मीनिंग है A person who belongs to a group और a team ओ व्यक्ती जो किसे group ना जा किसे team ना बिलोंग करदा होई जिसरा देख दिया He is a member of the football team कि हो football team दा member है असी दा sentence मनावांगे She is a member of parliament कि हो parliament दी member है जा तुसी Parliament दी जगा हक्की भी लिख सकते हो Next is touch Touch मतलब शूना To put one's hand on or against something मिन्स कि अपने हाथ नू किसे दे उपर रखना मिन्स किसे नू शूना एदा sentence है Don't touch that pot Pot उन्दा है बरतन पांडा ठीक है कहरेने कि इस पांडे नू ना शूओ It is very hot एह बहुत गर्म है असी बनावांगे Don't touch this electrical wire Electrical wire केंदेने बिजली दी तार नू इस बिजली दी तार नू ना शूओ Next है Continued Continued है Means की लगातार जारी रहना ठीक है This is something that goes on and on Means की किसे चीज़ा लगातार जारी रहना Sentence है The game continued for two hours कि जड़ी खेट सी लगातार दो कैंटे चल दी रही एदा सी बनावांगे He continued his studies कि उनने अपने जड़ी पढ़ाई सी और जारी रखी सी Next है Activity No.3 Read and Write Answer सब तो पहला question देख दिया What qualities are needed to play कबड़ी Qualities उनने है खूबियां और केडियां खूबियां Means की कबड़ी खिलारी दे विचे होनिया चाहिए दिया कबड़ी खेड़न वासते है केडियां खूबियां होनियां चाहिए दिया ने Answer कबड़ी प्लेयर शुद्ट भी स्ट्रॉंग Quick And able to control their breath कि जड़ा कबड़ी खिलारी है ओ मजबूत होना चाहिए दा मिन्स की ताकतवर होना चाहिए वा तेजी होनी चाहिए दिया तेजी मतलग Quick होना चाहिए दा है ते अपने सानु कोंट्रोल करके रखन वाला होना चाहिए Next time When is a person out in कबड़ी कि जड़ा कोई व्यक्ति है और कबड़ी दे विच्चो आउट कदो समझा जान दा है जा कदो होना है एदा Answer When a stopper Stopper उन्दा है रोकन वाला When a stopper who is touched और a Raider Raider उन्दा की जड़ा means की चाल खेलन दूसरे टीम दे विचे जान दा है ठीक है और a Raider who is caught on the opposite side is out मतलब की जड़ा रोकन वाला वा और टच करलन दावा ठीक है किन्नों टच कर दावा जड़ा चाल खेलन आया खेलारी है जां फिर वो फड़या जन्दा वा दूसरी साइट ते जागे ते वो खेलारी आउट समझा जन्दा है Next How many players are needed इन्ने कबड़ी team कि कबड़ी खेलन वासते किन्ने के लाड़ी चाहिए देने ते बच्चों कबड़ी तीम वासते 7 players चाहिए देने असी लिखांगे 7 players are needed इन्ने कबड़ी team Next Which team wins the game केड़ी team जड़िया खेलनों जीत जांदी है एदा आंसर लिखांगे When all the members of the team are out जो तो सारे ही team दे member out हो जांदेने The other team wins the game ते दूसरी team game जीत जांदी है Next question Is कबड़ी ये local और an international game के जड़ी कबड़ी है वो local game है जा फिर अंतरास्ट्री game है Local मतलब रास्ट्री तब बच्चों पहले ये सिर्फ रास्ट्री गेम सी पर हुने international game है ठीक है एन्हों सी लिखांगे Now it is an international game की है? International game है Next When did the game start as an international event? ठीक है? कि कदो game ने पहला मिंस की international अंतरास्टी जड़ा event सी ये कदो होया सी ठीक है? कदो start होया सी गा कदो होया सी है? 2004 दे भी जोया सी असी लिखांगे The game started as an international event in 2004 World Cup की लिखांगे in 2004 World Cup Next है activity no.4 कैरेने Select the correct word from the box given below सानु थले शब्द दित्ती होया ने असी जड़ा शही सब्दा ओच चूस करांगे and write in the given space अती उन्हों लिखांगे जड़ी ओदी दित्ती होया जगा पर पहले यह सी एनना थी अर्थ जड़ी शब्दांथी अर्थ है उन्हानू समझ लगने जिसना ड्रॉव ड्रॉव होनदा है ब्रबर ब्रबर असी किते यूज करना हमा जो दोना खिडारिया थे चड़िये श्कोर है ब्रबर होनदी है किसे थे कटवाद नहीं उन्दे आप यूज करना हमा रोव मीन्स ब्रबर नेक्स्ट है कोट मैदान खेट आप मैदान नेक्स्ट है स्टैंड जगह हुंद है, जित्थे दर्शक कि बार्ट के मैच देखतें ने नेक्स्ट है रही रहाफरी, रहाफरी गेम दा जड़ा फैंसला दिन थे? उन्नों केंदे है रहाफरी नेच्स्ट है Pitch, पिच बचे ओ जगा जिते बैट बोल मिन्स की क्रिकरड दरे बैट बोल है वो खेले आजान दाए नेच्स्ट है Coach, Coach होन दाए ज़ड़ा टीम नू सिखहलाई दिन दाए मिन्स की टीम नू खेड़ दे दाओ पेछ स्खान दाए औन्नू कैन दिया Coach नेक्स्ट है, विसल क्यांदेने, city नूँ नेक्स्ट, spectator, spectator दर्शक जड़ी लोग मैच देख 하는데, उन्नू क्यांदे आ, spectator नेक्स्ट है, empire उन्पार हुँँँअ है, निर्न न देन वाला, जां कोई फैंस देन वाला, ठीक है नेक्स्ट है, pavilion पविलियन उन दिया है जित्थे खिलाडी बैट के बैट देने उस जगा नू केंदेने पविलियन हुन असी खाली जगा नू देख देऊं फर्स्ट वन है इस वेर यू बैट आप आप आण बाउल इन क्रिकट ओह जगा जित्थे बैट बॉल मेंस की खेल ला जान्दा अनू केंदेने पिच दिस इस वेर यू कैन प्ले बास्केट बॉल जगा जित्थे बास्केट बॉल खिल ला जान्दा अनू की केंदेने कोट मेंस की मैदान खेर दा मैदान ठीक है बास्केट बॉल खेर दंदी जगा नू केंदेने कोट ते जित्थे क्रिकट खिल ला जान्दा और नों केंदेया पिज नेक्स रहा है ना परसन वचिस एक गेम और मैज जड़ी परसन गेम नो देख देने जा किसी एक मैज नू जा गेम नो देख देने दर्शे कुंदेया ना नों कांगे स्पेक्टेटर नेक्स यह दिसी इस सम्धिंग डाट में किलाउट नौइस ओ ची वे मैच दा जिस विच कोई भी जड़ी टीम है उच जित्ती नहों भी ठीक है ना उन्हों सी कहांगे ड्रो मिंज की दोनों टीम बराबर है कोई टीम जित्ती नहीं है वे मैच जित्ते तुई खड़े हो कि जाब बैट के मैच देखते हो उन्हों के अंदया स्टेंड्स वे व्यक्ती जो सिखां दाये कि गेम नू केड़्डा जाना है उन्हों केंदया स्टेंड्स वे वे व्यक्ती जड़ा देख्दाया की जड़ी रूल है वा फोलो किते जारे ने क्रिकट ग्रॉंड बिच जड़े नहीं उस व्यक्ती नू कांगे अमपाईर next this is the place where players rest and get ready for the game ओ जगा जिते players खिडारी rest करदेने ते जा अपनी गेम वासते त्यार उन्देने उन्नों केंदेने पविलियन हुन असी करांगे आर्टिकल ते बच्यों आर्टिकल केड़े केड़े उन्देने ए ए आन्दे द ठीक है करा फोर वी हुन्देने लेकिन सान्णों इस टाम स्लेबल्स दे विज ए आन्दे द गए असी देख देयां ए आन ए आन आन्द दा वर्ट्स देड गम भी फोर आन्द ए नाउं ए ओ शर्ब्द ने जड़े नाउं तो पहले आंदेने They are called articles, ते जड़े शर्ब नाउन तो पहले आंदेने उन्नानू क्यांदेने articles, जिसरा फर्स्ट है words noun that begin with the consonant sound, consonant केड़े होंदेने जिसरा A to Z तक होंदेना, ते एदे विचो जड़े vowels आउन्नानू पंजानू काड़के, ते जड़े बाकी 21 जड़े words बाच देना ओंदे या consonant, ते साथे vowelsल्स केड़े ने A, E, I, O, U, एफ वावल्स ने इन्नानू उसी करदांगे, ABC दे विचो ते बाकी जड़ी ABC बचे की उन्नू कहांगे ऐसी consonant, consonant ठीक है, जिसरा कहारे ने dog, man, take, हाना आइसी हून इनना देग्गे की लगा मांगे, ए नाउन है ना देग्गे की लग हमांगे, जिसरा इनना देग्गे आजेगा, A, ठीक है, ए सारे केड़ी है, D, D केड़ा word है, consonant, इनना देग्गे की आजेगा फिर A, हुन कहारे ने, words that begin with a vowel sound, such as apple, ant, umbrella, हाना, जिसरा A, ए वावल है, U, ए भी वावल है, हाना, इनना देग्गे की आएगा, N, ठीक है, N लगना मां, सिर्फ वावल्स देग्गे, यह हमेशा जाद रहे हो, सिर्फ पांच वावल्स नी, तो उसी एनना देग्गी तरह जाद कर लो, केड़े केड़े है, A, E, I, O, U, एनना देग्गे हमेशा, N ही लगेगा, चाहे कुछ भी होए, एनना देग्गे हमेशा, N ही वरत ब्लैक डॉग, दा ब्लैक डॉग हमेशा, एनना देग्गे दा लगेशा, मिन्स कि जो भी जुनिक होएगा, पर्टिकुलर कोई चीज होगी, ओ देग्गे लगजेगा, D, ते एक देग्गे लगेगा, कॉंस्नेंट देग्गे, ते बाक्की जड़े है, वावल्स देग्ग पर्टिकुलर कोई ब्लैक जाया back Mouse खानद दा लगेक होगीशा, ते रिवर्स कोई देग्गे।ं अ बैसा देग्गे लगेगा, पर्टिकुलर कोई देग्गे ऋटर देग्गे चीज होगी। हुन बुक है बुक देग गयाएगा ए और ओ तो स्टार्ट हो रहा है इट मिन्स कि वावल है देग गयाएगा एन हुन असी अक्टिविटी नंबर फाइव कर देयां कहारेने फिलिंग दी ब्लांक्स विद ए और अन ठीक है सब तो पहले कहरेने पहला है में आई हाव डैश और प्लीज ओरेंज ओ तो स्टार्ट हो गया ना इट मीन्स वावल है देग गया जेगा एन तो बच्चियों होने असी सिर्फ ए आन ही पर ना देविच असी सिर्फ ए चाक करना कि जड़े वावल्स है वावल्स केड़े ए ए आई ओ तर यू एनना देग आपा सारे अंट लादना ते बाक्यां देगे अपा ए लगा दना चलो देख दें कबडी इस डैश टीम गेम कि कबडी एक टीम गेम है टीम तो स्टार्ट हो रहा है वावल नहीं है इट मीनसे कि ए आई आजेगा ते आई ए वी वावल है एधिया के वी एन आजेगा नेक्स्ट दे शॉल्डर लॉस्ट डैश आई इंदा वार जराशी पाई है उसने अपनी जांग दे विच एक अख गवा लई आई यी तो स्टार्ट हो रहा है इट मीनस वावल है एधिया गया जेग आई नेक्स्ट डैश एप यह एत ना करेम है एधिया जीए एक गया जर और एक हालट हैर ये अन्सट डैश गोई-ेक अनिमल एन्ना दोना दें बिचो कोई भी वावल नहीं है एन्ना दोना दें गिया जेगा ए ए क्या रहे ने कि जडि गामा ओव एक क्रेलू जानवर है डमेस्टिक हुन दें क्रेलू next है डैश्ट अलिफंट है डैश्ट लांग ट्रंक ट्रंक हुन्दी है जडी हाथी दी सुन्दूंदी है elephant ई तो स्टार्ट हो रहे है vowel है दे गया जेगा an ठीक है an elephant has a long trunk activity number 6 दे विच कहा रहे है filling the blank with a and or the होना सी a and ते द नू fill करांगे a किते यूस करांगे consonant देना ठीक है ते an किते करांगे वावल्स देगे ते द किते करांगे particular things देगे संजे lives in dash small house small house कुछ भी नहीं है न वावल्स न पर्टिकुलर थिंग है ते गया जेगा a कि संजे जड़ा एक छोटे कार्दे विच रहनदा है it is dash old house ठीक है old ओ तो स्टार्ट हो रहे है इट मिनसे देगे एन आजे नहीं है बिना सोचे तो ही वावल्स देखना है ओदे अगे एन लगा दना ठीक है एक पुराना कर है बड़ संजे इस वेरी हैपी देर पर संजे होते बहुत खुश है dash house has dash nice garden with dash mango tree in dash center कहारे ने होन house दी कालो रही है ठीक है पर्टिकुलर चीज आगी है एदे अगे आजेगा the house has nice garden ठीक है the house has a nice garden with a nice mango tree कि जड़ा कार है ओदे अगे मिनसकी कार कर देविच कि एक वदिया garden एक आंब दा बूटा है ठीक है किते center देविच कर दे center देविच in the center next is using the और किते यूज कर सकते हैं we use the for unique thing जड़िया unique thing sun, moon, earth, library, bank, post office यह साल यहां unique चीज जावा इनना देख किया सी लगाना है the और किते करना यूज number two देखो we use the when the noun before when the article has to be used come the second time in the same passage और किते अगे पैरे देविच पैसेज देविच एक sentence देविच अगर the mean sorry एक जड़ा noun है और दुबारा यूज किता जावे जिसना example देखो I saw a movie last night कि मैं last night एक movie देखी हुन movie देखे कि लगा हुया A next देखो the movie was so boring that I fell asleep कि जड़ी movie ही बड़ी boring ही थे मैं सोगया हुन हो थे A लगा हुया A movie लेकिन जिते फूल स्टोप होगे अगे पैसेज स्टार्ट हो रहा अगे जड़ा sentence स्टार्ट हो रहा हुद है कि द लग गया उन्हाने थे एही किया वा कि जो दो सेम पैसेज देविच अगर नाउन दुबारा यूज किता जावे जिसरा movie वर्ड आसी दुबारा यूज किता न तिफेर ओदेखे भी द लगना है समझ आया कि अगर सेम पैसेज देविच सेम पैरे देविच अगर आसी सेम वर्ड दुबारा यूज करांगे ते ओदेखे भी द लगगेगा उन्हाने अक्टिविटी नमबर साथ स्लेक्ट ता राइट आर्टिकल अन्ड अंड लाइन इड हूं जड़ाज इससाी आर्टिकल उन्हों पैरांगे थे थे अंडरलाइन करांगे सब तो पहले आर्टिकल केड़े केड़या एन ते द्s ए कित्थी लगना है? performers 10 लगना है? particle thing D偲गना है? एन लगामा कैसी? सिर्फ vowels देनाल सब तो पहले देख दिया, my mother is dash doctor and my father is dash author और doctor, doctor देख गया जएगा A, कि मेरी माँ एक doctor है, अधि my father is an author, author A तो स्टार्ट हो रहा है, वो वला एक देख गया जएगा A, कि मेरे पिता जी एक लेखक ने, नेक्स्ट है, रागव recommended, recommended होंदा है किसे नू मिन्स की सुझाव देना, ठीक है? रागव recommended dash good dentist, good dentist की मिन्नू रागव ने सुझाव देख देख गया जएगा A, A good dentist, but dash dentist does not have time for dash next two months, हुन बज्चों मैं अपता नू पहले विदा से आई सी, कि अगर same passage देख दुबारा नाउन आंदा है, ते उसी दुबारा फिर असी अदेख की करांगे 10 लगा मांगे, क्योंकि dentist दुबारा आया है, नाउन है ते दुबारा आया है, एदेख गया जएगा, The dentist does not have time for the next two months की, उस dentist को अगले दो महिने time नहीं सी, Next है, Mount Everest is dash highest peak in the world, हुन highest peak, ठीक है, कि जदी विशेश तावा, एदे गया जएगा, The highest peak means की उच्ची चोटी, Mount Everest जड़िया दुनिया दी सब तो उच्ची चोटी है, It is dash very beautiful mountain, एदे ही एक बहुत means की प्यारी पहाडी है, एदे गया जएगा, Next है, Uma dash, Uma recommended dash book to bubbly, एदे च बुक के एदे लगावांगे, कि Uma ने बबली नू एक बुक सुझाई, ज़ा recommended की थी, She did not like the book at all, हुने दे च बुक दुबारा आगया वा, पहले असी बुक के नाल एदे यूज किता थी, हुन दुबारा बुक काया थे, क्योंकि साड़ा जड़ा नाउना है, उससे वाग दे विच दुबारा रिपीट हुया है, Next, Do you have dash vacuum cleaner, कि तिरेकोल vacuum cleaner है, ठीक है, एदे विच आजेगा, A, I dropped dash piece of cake on my carpet, कि मेरे कोल एक cake दा piece जड़ा सी, गलीचे उते डिग गया, and I need to clean it up, ते मेरे उसनु साफ करना है, ते vacuum cleaner के उन्दा है, गलीचे, सोफे बगारा साफ करना से ना, कारपेट नु साफ करना से, ते vacuum cleaner हुन्दा है, जड़ा की बिचली नाल चलदा है, ते वो अपने अंदर सारी dust खीचलांदा है, नेक्ट है, Rosie, where is dash lash, lash उन्दी है, रसी कहलो, जनजीर कहलो, जिदा कुट्य दा पटा, जिदना सी कुट्य नु बांदे हैं, ठीक है, कहारे ने, Rosie, पटा कित्थे है, एदे के lash, एदे गया जेगा, द, Rosie, where is the lash, I have to take dash dog for a walk, dog एदे गया जेगा, द, I have to take the dog for a walk, मेननों कुट्य नु सैव लई, लाके जाना है, I can't find it, आते मेननों नहीं मिल रहा, it was in the balcony, but now it's not there, ए पहले balcony विच सी पर होनों थे नहीं है, ते balcony, balcony particular चीज है, एदे गया, द, आएगा, next time, where is dash dictionary, ओ, dictionary कित्थे है, ठीक है, dictionary दे अगया जेगा, the, where is the dictionary, I need to look up dash word in it, मेननों ओदे विच एक शब्द देखना है, word एक word दी गाला, ठीक है, ते ओदे गया एगा, a, next day, do you have dash passport, किते रे कोल passport है, do you have, एदे के passport दे गया जेगा, a, do you have a passport, you need the passport to travel outside the country, कितनू passport चाहिएदा है, country दे विच दूसरी country चे ट्रावल करन वास्ते, passport पहले देखो देखो देखे, ए लगाया, फिर दू passport word दुबारा आया, नाउन दुबारा आया, ते ओदे गया आगया, the, next day, there dash big dog in dash lawn, ठीक है, there is a big dog in a lawn, I think dash dog wants something to eat, कि मैंनों लगदा है कि उस कुट्टे नो कुछ खान लई चाहिदा है, तो बच्चियों अत्य जड़ा second है, I think the dog आएगा, ठीक है, एदे अगया आएगा, a, कि तेरे को laptop है, yes, I have a good answer मिल रहा है, हाँ, मेरे को है, laptop and iPad, ते laptop दे अगया जेगा, a, ते iPad दे अगया जेगा, n, हुँ next है, activity number 8, pick out suitable words from the lesson for the following expression, हुँ असी जड़ा सही शब्द है, ओ चूज करके ओ लिखांगी, जिसना है, एग एग, ठीक है, एग को जड़ी अंडवा, ओधी शेप किस तरहां दियों दिया है, हुँ तु सिरसंटांस दे विची देखो, अले कहा है, एग एग, वावल ही ते वावल देगे क्या है, एग, ओ कहा है रहे ने, एग एग, ओधी तरहां दिया है, किदी उन्दी है, ओवल, ठीक है, ओवल जड़ी है, ओव एग दी शेप दी तरहां दिया है, नेक्स्ट है, सम्थिंग फू विजटे परसन और प्लेस, ओ इन्सान जा कोई व्यक्ती जो किते विजट करदा है, किसे जगाते, जा किसे फिल परसन दे कोल, ठीक है, उन्हों कहन देनी, विस्टर, जिसना तुसी किते कुमन जाओगे, ताज महल वगाड़ा ते तुसी क्य तो कठे खेल रहे हैं, उन्हों की कांगे टीम, उन्हों की कांगे टीम, अक्टिविटी नुमबर नाइन है, कहा रहे हैं, बेस्ट ओन जो रीडिंग ओन दा चैप्टर, कम्प्लीट दा फॉलिंग सेंटेंस, सब तो पहले, इस का बड़ी ए लाइन इस ड्राउन होना सी चै कार एक लाइन खिच दिती जान दिया, नेक्स्ट एक बड़ी कैन भी प्लेयर, कबड़ी खेड़ी जान दिया, बोथ बाई मैन और वो मैन दुन द्वारा बंदे भी खेड़ साथ देते थे और तामी, नेक्स्ट एक बड़ी प्लेयर निट सो भी क्विक एंड फास्ट, कि जड़ेक बड़ी प्लेयर होनानों जुरूरोत हुन दिया, ते जी डी ठीक है, एंड बी एबर तु कंट्रोल ब्लाथ, एंड होल्ड इट फॉरे लांग टाइम थे, अपने सान्म कंट्रोल करके राख सकन लंबार समा, नेक्स्ट एक्टिविटी नमबर 10, नेक्स्ट इस वर्ड्स ही जड़े यासी लब्बे ने, देखो जिस तरहां रिचा, राफरी है, कॉर्नल, सॉकल, सैंचरी, पनालटी, कबड़ी, क्रिकेट, पीच, ठीक है, एर यड़े वर्ड्स ही गे, यासी लब्ब्बे है, ते उसी यानानों लिख सक दियो, नेक्स्ट एक्टिव नमबर 11, रोहित एंड इस फादर गो फोर, गो टुए जू, कि रोहित ते उदे पिता चड़िया कार गे, देखो जड़े बहुत सारे जानवर सन, रीड दा कन्वर्शेशन बट्वीन रोहित एंड इस फादर एड दा यू, असी कन्वर्शेशन उन दे गाल बात, असी रो लॉइन कि यहे शेर है, फादर कहा रहे ने, नो रोहित, नहीं रोहित, इट इस नॉट, लुक अगेन, कि यहे नहीं है, दुबारा देखो, ए लॉइन ड़्शेर है, उस दे उपर स्पोर्ट्स मिंस की दाल नहीं हुंदे, जिसना तुस्या देख रहे हो ना, कि टीते दे दाग है, यह इस दे दाल जड़े लॉइन दे उपर नहीं हुंदे, इट हाज ए मेन, मेन हुंदे है, जिदे मिंस की तुसे शेर देखा है, मिंस की गले दे, आले दोले, बहुत सारे वाल हुंदे है, उन्हों कहन दे है मेन, रोहित कहा रहे है, ओ, आई नो, वट इस दाट, पता है, इस दाट, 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 इस फॉक्स ए वॉफ दे ए बुषी टेल देना उन कर देया रोहित पापा इस डैट वाल्स असी करता है पापा की करता पापा की बग्यार आए ऑगिएड यह लोग देखो A wolf does not have a bushy tail बच्चों मैं तो लिखना पुल गिया एटे तुसी लिखना है A bushy tail की जड़ा पेडिया है ओधी चाड़ीदार पूश नहीं हुंदी रोहीद I know what is it रोहीद कहा रहा है कि मैं जानदा है एक की है It is a fox यहे लूंबरी है पादर कहा रहे है That's right रोहीद It is a fox यहे लूंबरी है हुन अक्टिविटी नमबर 12 है एटेच कहा रहे है Write 5 sentence on the game I love to play सानु 5 बाग लिखने ने जड़ी गेमस ही पसंद कर दिया खेडनी You can use some of the following words and face सानु थले words दिती हो इने जिसना hobby, environment, health and fitness अही औरना नो use करके भी words बना सक दिया सारी sentence बना सक दिया जिसना सब तो पहले है Hobby Hobby था की बनावांगे Hobby होंदी है Ruchy एदा बनावांगे My hobby is playing football की मेरी जड़ी रुची है मेरी hobby Football खेडन दिया है Next, enjoyment एननो सी करांगे I played it for enjoyment की मैंनो सिर्फ अपने मननो रंजन लईगी खेड़ दा हा Next, health and fitness एदा सी बनावांगे It is good for our health and fitness की एह साथी सेहत वास्ते बहुत बदिया है Next, energy Energy means उर्जा It gives me energy की एह मेननो energy दिन दिया Strength and strong ठीक है एदा सी बनावांगे It makes me strong की एह मेननो ताकतवार बनान दिया है Team game means की ओ गेम जिन्नों एक खिलाडी ना खेड़के दूसरे खिलाडी ओदे ना खेड़न Means की जिदे वास्ते ज्यादा खिलाडीयां दी जरूरत पे उन्नों केंदे है team game एदे च लिखांगे जड़ी Football ओवी team game है एन्नों लिखतांगे It is a team game Next is field, ground जा court ठीक है जिसना आपा पढ़या सी ना ते means की court का दे वास्ते यूज कीता जानदा है Football खिलाड़न दे वास्ते एसे करके आपा एन्नों लिखतांगे I played it in the ground जा फिर I played it in the court कि मैं अन्नों मैं दान दे विच खेड़दा हा Next is concentration Concentration होंदे एकाग गरता ठीक है जिसना आपा स्टेड़ी कर दे हैं ते सान्नों बच्चों स्टेड़ी कर दे टाइम जुरूर कंसेंट्रेशन देनी चाहिए दिया ता ही सान्नों समझा दिया एदासी बनावांगे I played with concentration कि मैं इसनों पूरी एकाग गरता दे नाल खेड़दा हां ते बच्चों एदे नाल साड़ी एक्सरसाइस खत्म होंदिया मैं आज कर दिया है मैं अपने वोलों बहुत कोशिश की दिया कि तो हन्नों समझ आ जावे अगर वीडियो वद्धिया लगे अपने फ्रेंड्स दे नाल शेयर करे होते और वीडियो स्वास्ते चैनल लों सब्सक्राइब करे हो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो जा